जैसा कि आप सभी को पता है कि इस वक्त देश में एक बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है, वो है ops का, यानी कि old pension scheme का। Old pension scheme यानी कि कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली पेंशन। तो देखिए, आपको पता है कि 2004 तक जितने भी कर्मचारी लगे हुए थे उन्हें old pension scheme मिलती थी, जिसमें लास्ट बेसिक जो लास्ट सैलरी ड्रोन है उसका 50% जो है उन्हें पेंशन के रूप में मिलता था रिटायरमेंट के बाद। लेकिन 2004 के बाद जितने भी कर्मचारी जो नए लगे हैं उनके ऊपर NPS लगा दी गई। Old pension scheme को बंद कर दिया था पूर्व की जो भाजपा की अटल बिहारी वाजपेयी सरकार थी। NPS में क्या किया कि जो गारंटीड पेंशन मिलती थी ops में 50% ऑफ लास्ट सैलरी ड्रॉन की, वो बंद कर दी गई। और NPS में इन्होंने 10% अंशदान एम्प्लॉय से लिया और 10% ही गवर्नमेंट ने जमा करवाया पीएफआरडीए के पास। और कोई भी गारंटी नहीं है NPS में कि रिटायरमेंट के बाद कितनी आपको पेंशन मिलेगी। और हाल ही में जो है आपने देखा होगा कि दिल्ली में कर्मचारियों ने एक बड़ा प्रदर्शन किया था कि old pension scheme को लागू किया जाए। तो अब जैसे आपको पता है कि जितने भी कांग्रेस शासित राज्य हैं उनमें old pension scheme लागू कर दी गई है और ऐसे ही जो बाकी राज्य हैं उन पर इसका बहुत ज़्यादा दबाव पड़ रहा है। इसी क्रम में अब आंध्र प्रदेश सरकार ने भी एक नया तरीका निकाला है पेंशन देने का सरकारी कर्मचारियों को। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, Andhra Pradesh government publishes ordinance on guaranteed pension system for employees. तो आंध्र प्रदेश सरकार ने old pension scheme तो लागू नहीं की है, लेकिन उसकी जगह एक नया सिस्टम निकाल दिया है GPS, यानी कि गारंटीड पेंशन सिस्टम। इसमें यह होगा कि ops और NPS का एक मिक्सचर है, हाइब्रिड सिस्टम है, जिसमें एम्प्लॉयज़ को रिटायरमेंट के बाद गारंटीड पेंशन मिलेगी। तो ये जानते हैं क्या है ये system. It aims at ensuring financial security to and welfare of the government employees who have subscribe to the NPS. तो देखिए, ops तो लागू नहीं की गई है और ना ही NPS को खत्म किया गया है, इन दोनों का एक मिक्सचर निकाला गया है आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा, जिसमें कहा गया है कि it was aimed at ensuring financial security and to welfare of the government employee who had subscribe to NPS by implementing a guaranteed pension system. तो अब NPS की जगह GPS लागू कर दिया गया है, जिसमें NPS वाला सिस्टम तो रहेगा ही कि 10% जो है एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करेंगे अपना बेसिक प्लस डीए का, और उतना ही गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करेगी। लेकिन रिटायरमेंट पर जो है कंपलसरी जो है गारंटीड पेंशन मिलेगी 50% of last salary drawn. The act was applicable to the employees who had been recruited on और आफ्टर सितंबर 1 2004। तो जितने भी कर्मचारी 1 सितंबर 2004 के बाद एम्प्लॉय किए गए हैं उन पर अब GPS लागू कर दिया गया है आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा।
अब इस बिल में क्या है, यानी कि GPS सिस्टम में क्या होगा, according to the bill state government employees will have to contribute 10% to GPS and the government will also contribute the same amount. After retirement the employee will get 50% of his last salary as pension. तो जैसा कि मैंने आपको बताया GPS में क्या होगा, NPS वाला सिस्टम रहेगा कि 10% एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करेगी, करेगा और उतना ही गवर्नमेंट, अ, कंट्रीब्यूट करेंगे। लेकिन जो गारंटी NPS में नहीं थी कि रिटायरमेंट के बाद कितनी पेंशन मिलेगी, वो अब N-, GPS सिस्टम में, अ, फिक्स हो गई है कि आपको 50% लास्ट सैलरी ड्रोन का मिलेगा ही मिलेगा। इसके अतिरिक्त महंगाई भत्ता ही मिलेगा जिसे डियरनेस रिलीफ कहते हैं। तो ये बहुत अच्छी खबर है कि फिलहाल के लिए तो देखिए जो old pension scheme की मांग थी वो तो लागू नहीं की है, लेकिन फिर भी यहाँ पर गारंटी जरूर दे दी गई है सरकार द्वारा कि लास्ट बेसिक जो लास्ट सैलरी ड्रोन है उसका 50% आपको जरूर मिलेगा। लेकिन फिर भी जो कर्मचारी संगठन है आंध्र प्रदेश सरकार के, उन्होंने अभी भी कहा है कि हम OPS ही, OPS की ही मांग करते हैं, GPS नहीं चाहिए। तो आप सबकी क्या राय है, आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें।